Hello viewers, welcome back to my channel Dilli Ke Lazeez Khane. दोस्तों, आज हम आपके साथ Spicy Chowmein की रेसिपी शेयर करेंगे, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है और ये हम फूड स्ट्रीट से भी ज़्यादा टेस्टी, रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छी Chowmein बनाएंगे आपके साथ। तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने 200 ग्राम Chowmein ली है, ये आप देख सकते हैं, ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अब हम इसे बॉईल करेंगे। ये हम डेढ़ लीटर पानी डालेंगे। पानी की क्वांटिटी अच्छी डालनी है जिससे ये अच्छे से बॉईल हो जाए नूडल्स। तो पहले हम इसके अंदर पानी डाल देंगे और इसमें नमक डालेंगे। वन टीस्पून हमने नमक डाला है और इसको अच्छे से मिला लेंगे नमक को। अब हम इसके अंदर नूडल्स डाल देंगे। नूडल्स को हमें 80 परसेंट कुक करना है, 80 परसेंट इसे पकाना है नूडल्स को। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकने देंगे। तीन से चार मिनट सिर्फ इसे हमें पकाना है, अच्छे से बॉईल करना है और इसे हमें ढककर नहीं पकाना, हम इसको ऐसे ही खुला पकाएंगे। और ये देखें, ये हमारे अच्छे से पक गए हैं। हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं, ये अच्छे से कुक हो गए हैं। बस हमें इनको इतना ही कुक करना है, इतना ही पकाना है। अब हम इसका सारा पानी निकाल देंगे, इसको अच्छे से छान लेंगे। हमें इसको अच्छे से ड्राई करना है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब हम इसके अंदर ठंडा पानी डाल देंगे। ठंडा पानी डालने से नूडल्स आपस में चिपकते नहीं हैं, तो आप इसको जब छानें तो इसके ऊपर ठंडा पानी डाल दें। ठंडा पानी डालने से ये बिल्कुल खिले खिले नूडल्स निकलते हैं। अब हम इसको रूम टेम्परेचर में रख देंगे कुछ मिनटों के लिए। ये इसके सारे वेजिटेबल्स ली हैं हमने, बंद गोभी ली है, ये हरी शिमला मिर्च है, प्याज है, लाल शिमला मिर्च है, सिरका लिया है, two teaspoon two tablespoon soya sauce ली है। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। अब हम कढ़ाई में वन एट कप ऑयल डाल देंगे और इसको गर्म होने देंगे ऑयल को। अब हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। प्याज हमने सिर्फ आधी ली है, बड़ी प्याज हो तो आधी ले लें और अगर छोटी हो तो एक प्याज ले लें। सिर्फ इसको एक मिनट तक चलाएंगे प्याज को डालकर इसके अंदर। बहुत ज़्यादा प्याज नहीं लेंगे और बहुत ज़्यादा इसको हाई फ्लेम पर नहीं चलाएंगे, मीडियम फ्लेम पर रखकर इसको अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसके अंदर शिमला मिर्च डालेंगे। इस तरह हमने इसको बारीक बारीक कट किया है शिमला मिर्च को और इसको भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर एक बार चला लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना इन वेजिटेबल्स को, सब्जियों को। अब हम इसके अंदर ये रेड वाली शिमला मिर्च भी डाल देंगे और इसको भी एक बार अच्छे से चला लेंगे, इनको आपस में मिला लेंगे अच्छे से, इनको मीडियम टू हाई फ्लेम पर पका लेंगे सिर्फ एक मिनट के लिए। अब हम ये पत्ता गोभी डाल देंगे। हमने ये पत्ता गोभी इसी तरह बारीक बारीक कट किया है और हमने ये वेजिटेबल्स की सब्जियों की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ली है क्योंकि हम Chowmein ज़्यादा बना रहे हैं। घर में Chowmein सबको बहुत ज़्यादा पसंद है तो हम इसीलिए सबके लिए Chowmein बना रहे हैं। आप जितने दिल चाहे बना सकते हैं, उसी हिसाब से आप सब्जियों की क्वांटिटी बढ़ा लीजिए। ये हम नमक डाल देंगे इसके अंदर, हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे। नमक हमने बॉयल में भी डाला था तो आपको ख्याल रखना है नमक का कि नमक बहुत ज़्यादा ना हो जाए। और इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे, इसको मिला लेंगे अच्छे से। अब हम इसके अंदर नूडल्स डाल देंगे। ये हमारे बहुत अच्छे नूडल्स बॉयल हुए हैं, बहुत अच्छे खिले खिले, ये आपस में चिपके नहीं हैं। तो हम ये नूडल्स डाल देते हैं सारे इसके अंदर और इसको एक बार मिला लेंगे सब्जियों में अच्छे से। इसको ऊपर नीचे कर लेंगे अच्छे से, सारी सब्जियां इसके अंदर मिला लेंगे। ये आप इस तरह मिला लीजिए। और इसको अगर अगर Chowmein बहुत ज़्यादा बना रहे हैं तो थोड़ा इसका जो बर्तन होता है वो बड़ा ले लें, कढ़ाई थोड़ी बड़ी ले लें, जिससे ये आपस में चिपके नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छी बने हमारी ये Chowmein. ये हम सोया सॉस डाल देंगे। सोया सॉस से इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। सिरका भी डाल देंगे इसके अंदर। बहुत अच्छी ये फूड स्ट्रीट से भी ज़्यादा अच्छी Chowmein बनेगी। जैसी हमें फूड स्ट्रीट में या हम रेस्टोरेंट में खाते हैं उससे कहीं ज़्यादा अच्छी हम ये घर में Chowmein बना रहे हैं, Spicy Chowmein बना रहे हैं हम। तो हमें ये Spicy Chowmein पसंद है। हम इसके अंदर टमाटो केचप नहीं डालेंगे, ये हम ग्रीन चिली सॉस डाल रहे हैं। टू टेबल स्पून हमने ग्रीन चिली सॉस डाली है। One tablespoon noodle dressing sauce डालेंगे। अगर आपके पास नूडल ड्रेसिंग सॉस नहीं है तो आप रेड चिली सॉस डाल दें और इसको इस तरह अच्छे से मिला लेंगे। सारे इसके इंग्रेडिएंट्स को, सारी सॉस को अच्छे से मिलाना है हमें इस तरह। और इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे हम, सिर्फ दो तीन मिनट इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाएंगे। अब हम इसके अंदर ये ब्लैक पेपर पाउडर डाल रहे हैं, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। हाफ टी स्पून डाला है हमने इसके अंदर। और ये हमारी जो Chowmein है बहुत ज़्यादा स्पाइसी बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो अगर आप टमाटो केचप डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। हमें ये थोड़ी स्पाइसी पसंद है तो हम इसलिए इसी तरह बना रहे हैं। ये हमारी Chowmein, Spicy Chowmein बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी मज़ेदार बनी है। ये आप देख सकते हैं, इसका कलर भी बिल्कुल मार्केट जैसा आया है, जैसा हमें फूड स्ट्रीट में मिलता है, रेस्टोरेंट में मिलता है, उसी तरह ये हमने Spicy Chowmein बनाई है आपके लिए। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। अब हम इसमें थोड़ी गार्निश करी है हमने इसके अंदर, ये आप देख सकते हैं, ये हमने इसके ऊपर थोड़ी गार्निश की है और ये सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी मज़ेदार Chowmein बनी है और बहुत ही कम कॉस्ट में ये हमारी Chowmein बनी है, बहुत ही कम बजट में बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ज़्यादा मज़ेदार ये रेसिपी है। और आप हमारी इस रेसिपी के साथ जाकर अपनी फैमिली के लिए Spicy Chowmein बनाएं और इसे इंजॉय करें।
अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हमें कमेंट्स करते रहिए, आपके कमेंट्स से हमें हौसला मिलता है, हमें सपोर्ट मिलती है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.